कर्मन्य वाधिका रस्ते माँ फलेश कदाचाना मा कर्म फल है दोस्तों आपने जो वीडियो में कानहा बनी लड़की को देखा जिन्होंने कंठस्त गीता का श्लोक सुनाया ये कोई हिंदू लड़की नहीं बलकि एक कटर मुस्लिम लड़की है अगर कोई कुछ कहता भी है तो मेरे पास सिद्ध सा जवाब है मैं गीता किसी धर्म के उससे नहीं पढ़ती हूँ मैं गीता ग्यान लेने के लिए पढ़ती हूँ और ग्यान हम कहीं से भी ले सकते हैं दोस्तों हिंदू धर्म एक ऐसा धर्म है जो दुनिया का सबसे पूराना धर्म है और यहीं एक मात्र धर्म है जो किसी को भी किसी से घ्रिणा करना नहीं सिखाता दोस्तों इतिहास गवा रहा है कि हिंदू को अपना अस्तितो बचाने के लिए कितना संघर्ष करना पड़ा है हिंदू के साथ हुए उत्पिरन की कहानी आज भी इतिहास के पन्ने चीक चीक कर बया करते हैं हिंदू के साथ किये गए आमानिवे वेवार के बारे में किसे नहीं पता बहुत से मुस्लिम शाषकों ने हिंदू का जबरं धन परिवर्तन करवाया उनकी बहन बेटियों के साथ जबरदस्ती की इतने घिनोंने काम किये जिनके बारे में सुनकर ही रोंग टेक खड़े हो जाते हैं केवल हमारे देश में ही नहीं बलकि दुनिया भरके अलग-अलग देशों में हिंदू समुदाय के लोगों को धार्मिक और राजनीतिक वज़े से बहुत उत्पिरन सहना पड़ा भारत में भी धर्म के नाम पर हिंदू के उत्पिरन की कहानी लंबी है इसलामी ग्रंथों में तो ये कहा गया कि हिंदू काफिर है और फिर शुरू हुई हिंदू के उत्पिरन की कहानी चाहे वो आदिल साही शासन हो या फिर औरंग-जेब का सासन सभी ने मिलकर हिंदू का उत्पिरन किया, अत्याचार किया, उन पर हमले किये और उस समय हिंदू को अत्याचारों से बचाने वाला कोई नहीं था हिंदू ग्रंत जलाए गए, मंदिर तोड़े गए और हिंदू का जबरन धर्म परिवर्तन कराया गया, बले ही सेकड़ों अत्याचारियों ने हमारे मंदिरों को नस्ट कर दिया हूं, लेकिन वो ये समझ लें कि हिंदू धर्म को न कोई मीटा पाया है और नहीं कोई मीटा प हला कौन मीटा सकता है, हिंदू धर्म अडिक था, हिंदू धर्म ने कभी भी अपना उदेश नहीं बदला, और उदेश था मानव कल्यान का, सर्वजन हिताय के सिदांत पर चलता हुआ, हिंदू धर्म आगे बढ़ता गया, और आज हालात ये है कि बहुत से मुसलिम देशो में हिंदू धर्म का डंका बज रहा है, मुसलिम देशों में बहुत से लोगों ने मुसलिम धर्म को छोड़कर सनातन धर्म अपना लिया है, मुसलिम लोग हिंदू बनकर काफे खुस भी है, एक समय था जब मंदिर को तोड़कर मस्जिद बनाया जा रहा था, लेकिन अब मुसलिम के देशों में ही हमारे सनातन धर्म का डंका बज रहा है, और वहाँ पर मंदिर पे मंदिर बन रहे हैं, वहाँ के लोग जैस या राम कह रहे हैं, जैस स्री कृष्णा कर रहे हैं, तो दोस्तों आज बात करेंगे भगवान स्री कृष्णा की, कनहिया की, मा खंचोर की, क्योंकि आज जन्मास्टमी हैं, और इस जन्मास्टमी के मौके पर हमारे देश के मुसलिम लोग, हमारे देश का मुसलिम समाज बड़ा बड़ चड़ कर भाग ले रहा है, और वो ऐसा प्रतीत हो रहा है, कि सभी सनातनी बनने के राह पर अग्रसर हैं, दोस्तों सबसे पहले आपको जन्मास्टमी की धेरो सारी शुब कामनाए, आप बने रहेगा वीडियो के अंतक, क्योंकि हम कुछ ऐसा दिखाने वाले हैं, कि आपको पूरा यकीन हो जाएगा, कि आज का मुसलिम समाज धीरे धीरे सनातन के और आकर्शित हो रहा है, और बहुत सारे मुसलि दोस्तों, आपने जो वीडियो में काना बनी लड़की को देखा, जिन्होंने गीता को कंठस्त कर लिया है, जिन्होंने गीता का स्लोक सुनाया है, ये कोई हिंदू लड़की नहीं है, बलकि एक कटर मुसलिम लड़की है, आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि गीता प्रत्योगिता में इन्होंने प्रथा मस्थान पाया था, और उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री स्री योगी जी ने स्वयम इन्हें पुरस्कृत किया था, दोस्तों, जन्मास्टमी का तिवहार पूरे हर सोव लास के साथ देश और विदेशों दोनों जगह पर मनाया जा रहा है, भगवान कृष्णा की जन्मस्तली मतुरा समेत देश भर में आज जन्मास्टमी का तिवहार धोमदाम से मनाया जा रहा है, और कल भी मनाया जाएगा, मंदीरों के अलावा लोगों ने अपने घरों में भी लड़ो बाल की प्रतिमा को रंग बिरंगी पोशाकों से सजा लिया है, कानहा के रंग में हर बाल गुपाल रंगा हुआ नजार आ रहा है, हर स्कूल कॉलेज में जन्मास्टमी का तिवहार हर्शो उल्लास के साथ मनाया जा रहा है, सभी धर्म के बच्चे राधा और कृष्णा बन तयार कर स्कूल ले जाते हुए दिखाई दे रही है, बुर्खा पहनी महिला ने अपने बच्चे को पीले कपड़े में कानहे का लूप दिया हुआ है, इसी बीच बनारस से भी कुछ अच्छी तस्वीरे आई है, बनारस हिंदू युनिवर्सिटी में जन्मास्टमी की खास अकर्शन का केंद्र रही फर्स्ट इयर की लुंबा खान जो ज्ञाकी में राधा बनी थी, लुंबा ने प्यार और संप्रधाईक सोहार्द का संदेश दिया, प्यार से जीता जा सकता है सबका दिल, पंडि दीन दयाल उपाध्या की रहने वाली लुंबा खान ने बत को बढ़ाने का इस से अच्छा अउसर नहीं मिलेगा, कृष्णा के पिता बने व्यक्ति ने बताया कि लुंबा खान मुस्लिम है, लेकिन वो तहे दिल से राधा का किरदार निभा रही है, सबी को समझना चाहिए कि नफरत से नहीं, प्यार से दिलों को जीता जा सकता है, ये जाकिया नारी शशक्ति करण का भी उदहारण है, बिये चिव महाविद्याले में छात्राओं ने 900 से अधिक जाकिया सजाई है, स्री कृष्णा जन्माश्टमी बताता है कि हमेशा अधर्म पर धर्म की विजय होती है, और यही कृष्णा की जिन्दगी भी बताती है, और इसी तरीके से उनके जीवन का वर्णन किया गया है, दोस्तों हमारे देश में कुछ ऐसी जगह हैं, जहां हिंदों मुस्लिम मिलकर मनाते हैं जन्माश्टमी, धर्म को नहीं, खुषी को देते हैं एहमियत, पूरे देश में जन्माश्टमी की धूम मची हुई है, हर सबसे ज़्यादा एहमियत दे रहे हैं, हिंदों मुस्लिम की एक्ता का मिशाल बने हुएं, ऐसी ही मिसाल, यहां भगवान कृष्ण के जन्माश्टमी की मौके पर तीन दिनों का उत्सव आयोजित किया जाता है, इस दोरान यहां कव्वाली, निर्थ और नाटकों का पिलहाल नहीं, बलकि पिछले कई वर्सों से मनाया जा रहा है, इस तेवहार के पीछे मुख उदेश हिंदू-मुसलिम में भाईचारे को कायम रखना है, यहां आयोजित मेले में दूर दराज से लोग पहुंचते हैं, और मेले का लुफ्त उटाते हैं, इस दोरान यहां पहुंचने वाले हिंदू-श्रधालू मंदिर में पूजा करने के साथ-साथ दरगाह पर भी माथा टेकते हैं, और दोस्तों यह हम सभी को आश्यर चकित करने वाली खबर है, तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, आश्या करते हैं कि वीडियो पसंद आई होगी, मि पिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जै हिन जै भारत, जै सनातन।